Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं Abhilasha, आप देख रहे हैं मी एंड my efforts. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक मेकअप ट्यूटोरियल। जी फ्रेंड्स, जो लुक ये मैंने क्रिएट किया है, ये लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है, इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। सो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। बट एक सेकेंड, जिन लोगों को भी मेरी वीडियो अच्छी लगती हो, पसंद आती हो, please friends like share comment and मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
फ्रेंड्स, मैंने बेबी वाइप्स ले लिया है, उससे अपना पूरा फेस अच्छे से क्लीन कर लूँगी। जो भी डर्ट है या एक्सेस प्रोडक्ट है उसको मैं हटा दूँगी अच्छे से इसकी हेल्प से। उसके बाद मैं टोनर ले रही हूँ Aroma Magic का, जो कि ऑयली स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है फ्रेंड्स। अगर आप लोग इसको बाय करना चाहते हैं तो ऑनलाइन आपको आराम से मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। टोनर को अच्छे से फेस में सक होने देंगे। उसके बाद में मैं मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ, PONDS का सुपर लाइट जेल मॉइस्चराइज़र है ये। ये ऑयली स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है फ्रेंड्स। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो ये भी ऑनलाइन अवेलेबल है, आराम से मिल जाएगा। और मुझे काफ़ी गर्मी लग रही थी, इस वजह से मेरा आधा वीडियो मेरे घर की लॉबी में बना हुआ है फ्रेंड्स, तो don't mind, आधा वीडियो मैंने घर में शूट किया था, काफ़ी गर्मी लग रही थी। इसको भी अच्छे से मसाज कर लेंगे हम। उसके बाद इसको सक को कम से कम ट्वेंटी सेकेंड के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से फेस पे सक हो जाए। हम प्राइमर यूज़ करेंगे। प्राइमर में ले रही हूँ SWISS BEAUTY का पर्ल प्राइमर, काफ़ी अच्छा होता है फ्रेंड्स। मुझे पोर्स की काफ़ी प्रॉब्लम है तो मैं इसको यूज़ करती हूँ तो एक काफ़ी हद तक मेरे पोर्स कवर हो जाते हैं इससे फ्रेंड्स। तो ये काफ़ी सिल्की एंड स्मूथ टेक्सचर में आता है और सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है ये, काफ़ी अच्छा है और ये इस ऑल स्किन टाइप के लिए है फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, ये भी ऑनलाइन अवेलेबल है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और इसको भी अच्छे से प्रेस कर रही हूँ मैं फेस में ताकि प्राइमर अच्छे से सेट हो जाए। इसके बाद में मेकअप करो तो काफ़ी अच्छा बेस होता है। इसके बाद मैं ले रही हूँ फाउंडेशन, Foundation में ले रही हूँ Lakme का, ये भी मैंने ऑनलाइन ही परचेस किया था। जितने भी products हैं मैं इन सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो अगर आप लोगों को बाय करना हो तो वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और मैंने फिंगर की हेल्प से डॉट डॉट करके पूरे फेस में स्प्रेड कर लिया था। और उसके बाद में मैंने डैम ब्यूटी ब्लेंडर से पूरा बेस मैंने रेडी कर लिया है। डैप डैप मोशन में करके मैंने पूरे फाउंडेशन को ब्लेंड करा है। आप रगड़ के बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, नहीं तो सारा बेस ख़राब हो जाएगा। अच्छे से डैबिंग मोशन में ही ब्लेंड कीजिएगा। एंड ईयर और नेक को तो बिल्कुल भी कवर करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो फेस अलग दिखता है, नेक अलग दिखते हैं और पूरा मेकअप फिर अच्छा नहीं दिखता है। तो आप कभी भी मेकअप करिए तो नेक और ईयर्स को भी साथ ही साथ कवर कर लीजिए। उसके बाद में मैं अपना मेकअप लॉक कर रही हूँ लैक्मे के रोज़ पाउडर से, जो कि काफ़ी अच्छा है एंड बजट में है फ्रेंड्स। अगेन काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और लॉन्ग लास्टिंग होता है। और आप लोग अगर लेना चाहते हैं भी आपको आसानी से ऑनलाइन मिल जाएगा। है पूरा मैट फिनिश इसका देगा, काफ़ी सुंदर लुक आता है इससे फ्रेंड्स। इसके बाद में मैं three D facial contour kit से, ये जो कि है मेकअप रेवोल्यूशन लंदन से, इसमें से मैं क्रीम कलर का शेड ले रही हूँ फ्रेंड्स।
क्योंकि मुझे आई मेकअप करना है बट मैं ज़्यादा हैवी में नहीं करने वाली हूँ, लाइट लुक रखने वाली हूँ, बट फिर भी मुझे एक अच्छा लुक चाहिए, इस वजह से मैं इसको और अच्छे से सेट कर रही हूँ पूरी आइज़ को मैं। उसके बाद मैं सेम पैलेट से कॉन्टोर कर रही हूँ अपना पूरा फेस। अच्छे से मैं कॉन्टोर करने के बाद में पूरा देखिए मैं पूरा फेस अच्छे से कॉन्टोर कर रही हूँ, बट ज़्यादा डार्क नहीं, लाइट मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। अगर आप डे पार्टी के लिए जा रहे हैं तो ये ये मेकअप बेस्ट रहेगा आप लोगों के लिए। अगर आप लोग ये लुक क्रिएट करना चाहते हैं तो काफ़ी डे टाइम के लिए काफ़ी अच्छा लुक है फ्रेंड्स। उसके बाद मैं नोज़ कॉन्टोर कर रही हूँ एक छोटे ब्रश से लेके। नोज़ कॉन्टोर करने के बाद में फ्रेंड्स उसी सेम पैलेट से फ्रेंड मैं एक पीच कलर ले रही हूँ, जिससे मैं ब्लश लगा रही हूँ और मुझे ज़्यादा डार्क ब्लश नहीं अच्छा लगता है। और भी डे टाइम की पार्टी के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ तो मैं ज़्यादा डार्क नहीं कर रही हूँ फ्रेंड्स, इसको लाइट ही रख रही हूँ। और फिर मैं हाईलाइट कर रही हूँ अपने हाईलाइट बोन्स को। s.f.r का हाइलाइटर मैं यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, ये भी ऑनलाइन इजीली अवेलेबल है और काफ़ी अच्छा है। SWISS BEAUTY की ब्रो पेंसिल ली है, इससे काफ़ी फिलअप करना काफ़ी आसान होता है फ्रेंड्स, काफ़ी इजीली आप लोग फिलअप कर सकते हैं। अगर बिगिनर है तो उसके लिए तो बेस्ट है ये।
देखिए अच्छे से ड्रॉ हो गई हैं आईब्रो।
इसके बाद हम लेंगे Hilary Rhoda से आई शेडो पैलेट। इसी से आज का आई लुक मैंने क्रिएट किया है और मैं लाइट पीच कलर से अपने क्रीज पे फिलअप कर रही हूँ और अच्छे से इसको ब्लेंड करेंगे। और जितना भी प्रोडक्ट हम यूज़ करेंगे अच्छे से ब्लेंड करेंगे ताकि कोई भी हार्श लाइन ना दिखाई दे। सारा कुछ अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। और अगर हार्श लाइन दिखाई देती है तो आई मेकअप बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है फ्रेंड्स, अच्छा नहीं दिखता है। उसके बाद मैं ब्राउन शेड ले रही हूँ इसको भी अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी अपनी आईलिड पे। और जितना भी मैं आपको लोगों को दिखा रही हूँ प्रोडक्ट्स, ये सारे ऑनलाइन अवेलेबल हैं फ्रेंड्स। आप लोग अगर लेना चाहते हैं तो इजीली आपको Flipkart, अमेज़ॉन, पर्पल पे इजीली अवेलेबल है, आप लोग वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है अपने आई क्रीज पे अच्छे से। गोल्डन शिमरी शेड ले रही हूँ, इसको मैं अपनी हाफ आईलिड पे ब्लेंड कर लूँगी। मैंने रिंग फिंगर का यूज़ किया हुआ है फ्रेंड्स। अच्छे से मैं इसको ब्लेंड कर लूँगी फिंगर से ही। उसके बाद मैं एक क्लीन ब्रश लूँगी फ्रेंड्स और सारे कुछ को अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी ताकि कोई भी हार्श लाइन ना दिखाई दे फ्रेंड्स। उसके बाद में मैं जो मैंने क्रीज लाइन पे दो कलर यूज़ किए थे, पीच और एंड ब्राउन कलर, उसको मैं लोअर लैश लाइन के पास यूज़ कर रही हूँ। मैंने आईलाइनर का यूज़ नहीं किया है, उसी सेम पैलेट से मैंने ब्लैक कलर को लिया है एंड आईलाइनर की जगह उसी को यूज़ किया है फ्रेंड्स। के बाद में मैंने अपने इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट किया है। मैंने गोल्डन शेड लेके अपने इनर कॉर्नर्स को मैंने हाईलाइट किया है फ्रेंड्स, सेम पैलेट से ही। उसके बाद में मैंने मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। मस्कारा मैं लोटस का यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। ये काफ़ी अच्छा मस्कारा है एंड बजट में भी है। ये फ्रेंड्स मैंने ऑफलाइन परचेज़ किया था, बट ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है। अगर आपको लेना हो तो आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में मैंने बिंदी लगा ली है फ्रेंड्स। उसके बाद में किस प्रिटी की लिपस्टिक मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। काफ़ी प्रिटी शेड है ये, बहुत अच्छा शेड लग रहा था मुझे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं लिपस्टिक अच्छे से ड्रॉ कर लूँगी। SWISS BEAUTY का मैंने सेटिंग स्प्रे लिया है, इससे मैं सारा मेकअप सेट कर लूँगी। ये काफ़ी अच्छा सेटिंग स्प्रे है फ्रेंड्स। इसके बाद मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से जितना भी एक्सेस था मैंने डैप डैप मोशन करके उसको हटा दिया है फ्रेंड्स। इसके बाद मैं अब घर के अंदर आ गई थी लॉबी से। आधा मेकअप मैंने घर में शूट किया है। अच्छे से मैं सेटिंग स्प्रे के बाद फिर से हाइलाइटर का यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स। एंड अपने हेयर को अच्छे से मैं कोम कर लूँगी, अच्छे से हेयर हेयर कर लूँगी फ्रेंड्स। और देखिए मेरा फाइनल लुक कैसा है।
सो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो make sure like, share, comment and subscribe to my channel. तो इसी के साथ में मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye friends, take care to all.